Good evening dear students. So today we are starting the new chapter in maths, that is chapter number 11, jugs and mugs. Okay, तो इस चैप्टर में एक एक स्टोरी दी हुई है, आप सब देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे क्या हैं, एनिमल्स दिख रहे हैं। तो एनिमल्स की यहाँ पे क्या हो रही है, पार्टी चल रही है। सो, यहाँ पे क्या लिखा है, wedding in Bunny's family. There is a wedding day, wedding in Bunny's family, a family of rabbits. Bunny यानी रैबिट, उसकी फैमिली में एक पार्टी है, ठीक है, वेडिंग है तो उसके लिए एक पार्टी थ्रो की है उसने। मेनी गेस्ट आर इनवाइटेड, बहुत सारे गेस्ट उस पार्टी में आए हुए हैं। सो, जैसे कौन-कौन गेस्ट आए हुए हैं, deer, monkeys, elephants, cats, dog, mice, foxes, camels, mongoose etcetera. ठीक है, ये बहुत सारे आपको यहाँ पे जो एनिमल्स दिख रहे हैं ये सब वहाँ पे उसके में पार्टी में आए हुए हैं। ठीक है, तो a special drink is served to all the guest. ठीक है, सारे गेस्ट को एक स्पेशल ड्रिंक सर्व की जा रही है। जैसे हम कहीं पे भी पार्टी में जाते हैं, आप लोग अपनी पार्टी करते हैं, ठीक है, बर्थडे पार्टीज़ करते हैं, तो वहाँ पे आप लोग कुछ ड्रिंक्स देते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक सर्व करते हैं या रसना सर्व करते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे भी कोई ड्रिंक सर्व की जा रही है। वन ग्लास ईच, सबको एक एक ग्लास मिलेगा। Okay, everyone finds the drink very tasty, सबको वो ड्रिंक बहुत टेस्टी लगती है। But small guest like dash and dash can not finish a full glass. But जो छोटे छोटे क्रिएचर्स हैं ना, छोटे छोटे जो गेस्ट हैं ये जैसे ये बने हुए हैं, उन लोगों ने पूरा ग्लास उस ड्रिंक को फिनिश नहीं कर पाए। But dash is able to finish his glass. But जो बड़े क्रिएचर्स हैं ऑब्वियसली वो उस ग्लास को पूरा पी लेंगे। ठीक है, तो जैसे छोटे छोटे क्रिएचर्स कौन से हो गए, माइस, ठीक है, माउस जो होते हैं, उसके बाद कैट्स हो गई, डॉग्स हो गए, ये छोटे क्रिएचर्स हैं, तो ये फुल ग्लास फिनिश नहीं कर पाए। या बर्ड्स हो गई, जैसे स्नेल भी है, देखिए ये भी छोटे क्रिएचर्स हैं, टॉर्टोइज छोटा क्रिएचर है, ये देखिए यहाँ पैरेट बना हुआ है, ये छोटा क्रिएचर है, ये स्पैरो, हैन, ठीक है, ये सब स्मॉल क्रिएचर्स हैं। तो आप इसमें फिल डैश में आप कुछ भी लिख सकते हैं, माइस, कैट, स्नेल लिख सकते हैं, पैरेट लिख सकते हैं, टॉर्टोइज लिख सकते हैं, ये सारे छोटे क्रिएचर्स हैं, तो ये अपने ग्लास फिनिश नहीं कर पा रहे। But dash is able to finish his glass. But जो बड़ा क्रिएचर होगा वो ऑब्वियसली उस ग्लास को फिनिश कर पाएगा। जैसे कि बड़ा क्रिएचर क्या हो गया, कैमल हो गया, एलिफेंट हो गया, ठीक है, ये डियर हो गया, ये सारे बड़े क्रिएचर्स हैं, तो इनने अपना ग्लास फिनिश कर लिया। आप इस फिलअप में कुछ भी लिख सकते हैं। देन उसके बाद some guest like dash Ask for more than one glass. अब कुछ गेस्ट जो हैं वो और ज़्यादा ग्लास जो है वो ड्रिंक है वो मांग रहे हैं, ठीक है। तो जैसे और कौन से गेस्ट हो गए, डियर हो गया, कैमल हो गया, फॉक्स हो गया, या आप उसमें से और देख सकते हैं कैमल के अलावा मंकी हो गए, ठीक है, और, और क्या हो सकता है, डॉग हो गया, ठीक है। ये सब जो है more than one glass ask कर रहे हैं। Now the trouble begins. अब ट्रबल स्टार्ट होती है। There are some big guest who go on gulping down glass after glass. जो बड़े गेस्ट हैं, जो बड़े क्रिएचर्स हैं, उनका पेट ही नहीं भर रहा, तो वो गल्प मतलब पीते ही जा रहे हैं, गटकते ही जा रहे हैं, ग्लास आफ्टर ग्लास मतलब ग्लास के ऊपर ग्लास पीते ही जा रहे हैं। Bunny wants to guess who drank how much. अब बनी जो गेस्ट है, जो पार्टी का ऑर्गेनाइजर है, उसको जानना है कि किसने कितना पिया drink. Help him fill the table and have fun. अब आपको बोला जा रहा है कि उसका जो टेबल दिया हुआ है उसको फिल करिए, गेस्ट के नाम लिखिए कि किसने कितना पिया होगा। तो वो गेस कर रहा है, तो उसने गेस क्या किया, लेस देन वन ग्लास किसने पिया होगा, छोटे वाले क्रिएचर्स ने। तो कौन है छोटे, रैट है, स्क्विरल है, आप इधर पैरेट लिख सकते हो, ठीक है, और क्या लिख सकते हो, और क्या था वहाँ पे, स्नेक लिख सकते हो, स्नेक भी था, टॉर्टोइस था, ये सब आप लिख सकते हो जिनने लेस देन वन ग्लास पिया होगा। अब between one to five glasses, एक से पाँच ग्लासेस किसने पिए होंगे, फॉक्स ने पिया होगा, डॉग ने, डियर ने, कुछ भी लिख सकते हो आप, ठीक है। Between five to ten glasses, पाँच से दस ग्लास किसने पिए होंगे, मंकी ने, डियर ने, ठीक है। More than ten glasses, ten glasses मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा बड़े क्रिएचर्स, तो बहुत ज़्यादा बड़े क्रिएचर्स सिर्फ दो ही थे, कैमल और एलिफेंट, ठीक है। इस तरीके से आपको गेस करके लिखना है इसमें।